How to fix
OnePlus One.
Call recording not showing problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, अगर आप किसी के कॉल को रिकॉर्ड कर देते हैं, रिकॉर्ड करने के बाद दोस्तों वो कॉल रिकॉर्डिंग जो है आपको शो ही नहीं होते, तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पे सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। ठीक है, जानने के लिए दोस्तों वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या है, अगर कॉल रिकॉर्डिंग शो नहीं हो रहा है तो सबसे पहले तो आप प्ले स्टोर में जाइए, फ़ोन सर्विस सर्च कीजिए, उसको ओपन करके अपडेट कर दीजिए। अपडेट करने के बाद आपको बैक करना है, सेटिंग पर जाना है, स्क्रॉल डाउन करके ऐप्स एंड नोटिफिकेशन को ओपन करना है और उसके बाद सी ऑल ऐप्स पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है फ़ोन सर्विस। ठीक है, आपको यहाँ पे सर्च करना है फ़ोन सर्विस और उसके बाद आपको यहाँ पर ये ऑप्शन मिलेगा storage and cache, and then इसके स्टोरेज को क्लियर कीजिए। क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करके ओके कर देना। ठीक है, उसके बाद मेक श्योर सारे परमिशंस इसके अलाउ रहे। सारे परमिशंस अलाउ करने के बाद बैक करें, मोबाइल को रिस्टार्ट कर दीजिए और उसके बाद अपने फ़ोन डायलर को ओपन कीजिए। उसके बाद दोस्तों मैं आपको यहाँ पे शो करके बताऊंगा कि कहाँ पे आपको मिलेगा। ठीक है, कि कहाँ पे आपको यहाँ पे मिलेगा कॉल रिकॉर्डिंग। तो मैं जाता हूँ यहाँ पे अपने एक नंबर पे, उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है कॉल हिस्ट्री। ठीक है, उसके बाद आपको मिल जाएगा लिसन टू रिकॉर्डिंग्स, तो यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे प्ले करके आप सुन सकते हैं। ठीक है, तो आपको दोस्तों वो नंबर सर्च करना है जिस नंबर को आपने रिकॉर्ड किया था। उस नंबर के कॉल हिस्ट्री पर जाइए, उस नंबर के कॉल हिस्ट्री पर जाने के बाद ही आपको उनके कॉल रिकॉर्डिंग्स मिल जाएगा। तो यह हो गया दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.